Welcome to the English Mentor. English Mentor में आपका स्वागत है। Mind your business. बहुत से लोगों को आपने ये कहते सुना होगा माइंड योर बिजनेस। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है अपने काम पे ध्यान दो, हमारे काम में टांग मत अड़ाओ। तो आज हम आपको minded वाले शब्द कुछ बताते हैं। Words with minded. माइंड का मतलब दिमाग, किस तरह का दिमाग होना चाहिए या होता है। Minded means mindset of a particular person, मतलब किसी खास आदमी का दिमाग किस तरह से काम करता है, उसका मतलब होता है माइंडसेट, minded. कितनी तरह के minded होते हैं ये हम आपको बता रहे हैं। Open minded. Open minded का मतलब है खुले विचारों वाला, खुले विचारों वाला, open minded. उसके बाद है क्लोज्ड minded. क्लोज्ड minded का मतलब है बंद दिमाग वाला। खुले विचार वाला मतलब जो खुले दिमाग से सोचता है, जिसे हर चीज ठीक से नजर आती है, that is open minded. Closed minded मतलब बंद दिमाग वाला, एक ही तरह से सोचता है, दिमाग बंद है, दूसरे की बात समझता नहीं है, उसे कहते हैं closed minded. Broad minded. Broad minded का मतलब होता है उदार मानसिकता वाला या उदार दिमाग वाला, मतलब आपकी भी बात सुनेगा, उनकी भी बात सुनेगा, अपना दिमाग ज्यादा खुला रखेगा, ओपन रखेगा, खुला रखेगा, चौड़ा रखेगा, that is broad minded. उसके बाद होता है great minded. Great minded मतलब बड़े दिमाग वाला, बड़ा दिमाग जिसका होता है। दिमाग बड़ा नहीं होता, दिमाग तो सबका एक ही साइज का होता है, लेकिन बड़े दिमाग वाला उसको कहते हैं जो दिमाग से सोचता है और सबकी बात सुनकर फिर कोई काम करता है। उसके बाद आता है single minded. Single minded का मतलब क्या होता है? Single minded का मतलब होता है एकाग्रचित, मतलब एक तरह से सोचने वाला, एक तरीके से सोचने वाला और एक ही तरह से सोचने वाला, that is single minded. Double minded. Double minded का मतलब क्या होता है? Double minded का मतलब होता है दोहरे विचारों वाला। ये भी ठीक है, हाँ ये भी ठीक है, अरे यार ये भी ठीक है, वो भी ठीक है, हाँ हाँ, मतलब double minded उसको कहते हैं दो विचार रखने वाला। उसके बाद है absent minded, खोया खोया। अरे यार कहाँ एब्सेंट माइंड हो, कहाँ खोए खोए से रहते हो, यहाँ देखो ना, यहाँ क्या बात हो रही है। तो that is absent minded, मतलब दिमाग यहाँ पर नहीं है, दिमाग कहीं और है।
उसके बाद है नैरो minded. Narrow minded मतलब संकीर्ण मानसिकता वाला, दूसरे की बात सुननी नहीं है, अपनी बात सुननी है, आगे पीछे अपने को किसी की बात नहीं सुननी है, एक दिमाग सोच लिया तो सोच लिया, संकीर्ण मानसिकता कहते हैं। उसके बाद आता है strong minded. Strong minded का मतलब दृढ़ विचार वाला। आप उसको कितना भी समझा लो, उसने जो समझ लिया वो समझ लिया, वो दृढ़ विचार है, एक जगह टिका हुआ है, ठीक है। उसके बाद है fickle minded. Fickle minded, fickle minded मतलब चंचल मन वाला, दिमाग कभी इधर जा रहा है कभी उधर जा रहा है, कभी यहां आ रहा है कभी वहां जा रहा है, एक जगह टिक ही नहीं रहा। तो जब दिमाग एक जगह ना टिके तो that is fickle minded, चंचल मन। उसके बाद है stubborn minded. Stubborn minded का मतलब होता है जिद्दी, मैं तो यही करूंगा, दूसरे की बात सुनूंगा ही नहीं, जो मेरे मन में आएगा सो करूंगा, ये है जिद्दी, that is stubborn minded. उसके बाद है like minded, मतलब समान विचारों वाला। दो लोगों के विचार मिलते जुलते हैं, या आपने पॉलिटिक्स में बहुत सुना होगा like minded पार्टीज के साथ हम तालमेल करेंगे, मतलब उन लोगों के साथ, उन पार्टीज के साथ जिनके विचार हमारे से मिलते हैं, हम विरोधाभास नहीं चाहते, किसी दूसरे की नहीं सुनेंगे, हमारे विचारों से मेल खाते हो तो हमारे पास आ जाओ, that is like minded. उसके बाद है money minded. Money minded का मतलब होता है धन लोलुप, यानी हर बात में पैसा, पैसे के अलावा कुछ नहीं सोचता। इस बात, ये बात करेंगे तो पैसा आएगा या नहीं आएगा, ये बात करेंगे तो पैसा आएगा या नहीं आएगा, हर बात में पैसे की बात सोचता है। उसके बाद है civic minded. Civic minded का मतलब क्या? civic minded का मतलब होता है तमीज पसंद, सिविक सेंस जिसमें होता है, यानी यहां गंदगी नहीं करनी है, अरे यार यहां गंदा है ये ठीक नहीं है, ऐसे मत बोलो भाई, थोड़ा तमीज से बात करो। इस तरह के दिमाग वाला वो आदमी कहलाता है civic minded. Mean minded, mean minded मतलब घटिया दिमाग वाला, जिसका दिमाग ही घटिया है, बहुत घटिया सोच है, उसको कई लोग नीच भी कहते हैं और कुछ लोग गाली के तौर पे भी लेते हैं। उसके बाद है career minded. Career minded का मतलब होता है पेशेवर, जिसके दिमाग में सिर्फ अपना करियर होता है और कुछ नहीं होता। किसी से बात करेगा तो अपने करियर के बारे में, पढ़ेगा तो अपने करियर के बारे में, दूसरे की बात नहीं सुनेगा, ठीक है। उसके बाद है fair minded. Fair minded का मतलब होता है न्यायप्रिय, मतलब दो लोगों की बात सुनेगा, जो सही होगा उसके बारे में फैसला देगा, that is fair minded, दिमाग से खुला हुआ।
दिमाग होगा न्याय करने वाला। Feeble minded, feeble minded का मतलब होता है कमजोर दिमाग वाला, जिसका दिमाग कमजोर होता है। mean minded मतलब फिर घटिया दिमाग वाला। career minded, ये हम आपको बता चुके हैं, ठीक है, मतलब अपने करियर पर ध्यान देने वाला। इसी तरह से और भी वर्ड्स हम आपको बताएंगे, आप देखते रहिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए हमारे YouTube चैनल को।